Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग तैयारी कर रहे हैं compitition exam की, जिसमें मैथमेटिक्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। Maths के वे क्वेश्चन दोस्तों जिसे देखने से कठिन लगता है उसको सॉल्व करने का तरीका मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से मात्र बीस से पच्चीस सेकंड में आप दोस्तों उसको बिना कॉपी पेन उठाए आप आसानी से सॉल्व करने का तरीका इस वीडियो में मिलने वाला है। दोस्तों ये इस वीडियो सीरीज़ का नौवां नंबर का पार्ट है। अन्य पार्ट देखने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और साथ ही साथ प्ले पर भी सजो के रखा है, Maths trick के नाम से वो प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर जब भी आपको टाइम मिले दोस्तों आप जरूर देख लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये पहला क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन अगर आपको समझ आ जाता है तो वीडियो को पॉज कर दीजिए और आप खुद से बना करके देखिए। अगर आपसे बनता है दोस्तों तो इन चार ऑप्शन में से आप मिला करके देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, और दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न ये बोल रहा है कि ए किसी काम का एक बटे तीन भाग छः दिनों में समाप्त कर सकता है, बी उसी काम का दो बटे तीन भाग छत्तीस दिन में समाप्त कर सकता है, तो बताइए दोनों मिलकर काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। दोस्तों इस तरीके का प्रश्न सिर्फ थोड़ा सा घुमाने के लिए दिया है, लेकिन इस तरीके का क्वेश्चन बहुत ही सरल होता है। ठीक है, चलिए बनाना कैसा है इसको, चलिए सबसे पहले देख लेते हैं। इसमें एक काम है दोस्तों, उसी काम को कौन लोग कर रहे हैं, ए भी कर रहा है और बी भी कर रहा है, लेकिन उसको काम करने के लिए दिन कितना लग रहा है, अलग अलग समय लग रहा है। मतलब उस काम का एक बटे तीन भाग जब करता है तो ए को कितना दिन लगता है, छः दिन का समय लगता है। उसी तरीके को बी को है दोस्तों जब पाँच दो बटे पाँच भाग को करता है तो उसको छत्तीस दिन का समय लगता है। तो सबसे पहले हम लोग ये निकाल लेते हैं कि इन दोनों के द्वारा संपूर्ण कार्य को करने में कितना समय लगेगा। ठीक है, तो संपूर्ण कार्य को करने में कितना दिन लगेगा दोस्तों, तो हम लोग क्या कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर क्या हो रहा है, एक बटे तीन भाग को करने में कितना दिन ले रहा है दोस्तों, एक दिन ले रहा है। तो संपूर्ण कार्य को करने में कितना दिन लेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, छः गुणा तीन बटे एक कर देंगे। ठीक है, जस्ट इसका अपोजिट कर देंगे, जो भाग है उसका किससे कर देंगे, छः से। तो यहाँ पास कर देंगे गुणा क्या हो जाएगा, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह दिन लगेगा। ठीक है, अठारह दिन का समय लगेगा ए के द्वारा उस काम को पूरा करने के लिए। उसी तरीके से चलिए दूसरा वाला देख लेते हैं, बी उस काम को कितने दिन में करेगा, काम का कितने दिन में खत्म कर रहा है, छत्तीस दिन में। कितने भाग का कर रहा है दोस्तों, दो बटे पाँच का। तो हम लोग क्या लिखेंगे इसको, पाँच बटे दो लिखेंगे। ठीक है, तो हम लोग इसको काटेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों अठारह दूनी हो जाएगा छत्तीस। ठीक है, तो ये हो जाएगा अठारह और अठारह पंचे क्या हो जाएगा नब्बे। तो दोस्तों उस काम को पूरा करने में बी को कितना समय लगेगा, नब्बे दिन का समय लगेगा, और ए को कितना दिन का समय लगेगा, अठारह दिन का समय लगेगा। ठीक है, अब हमको आगे क्या निकालना है दोस्तों, अब प्रश्न इस तरीके से बन गया कि ए जो है किसी काम को अठारह दिन में करता है और बी उसी काम को कितने दिन में करता है, नब्बे दिन में करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। तो इस तरीके का क्वेश्चन तो मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ, आपको जरूर पता होगा। इसके लिए फार्मूला हम लोग जो यूज़ करते हैं वो क्या होता है दोस्तों, एक्स वाई अपॉन क्या होता है, एक्स प्लस वाई। ठीक है, तो क्या होता है दोस्तों, एक्स वाई प्लस अपॉन क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई। तो हमारे पास क्या है, एक को एक्स मान लो, एक को वाई मान लो, अर्थात एक को क्या मान लेते हैं, चलिए देख लेते हैं इसको। एक को मान लिए अठारह गुणा हो जाएगा नब्बे उसके बाद बटे क्या हो जाएगा, अठारह धन नब्बे, ठीक है। तो ये अठारह धन नब्बे जब हम करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ आठ हो जाएगा, ठीक है। जब नब्बे और अठारह को हम लोग जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ आठ हो जाएगा, अर्थात अठारह गुणा नब्बे बटे क्या हो जाएगा, एक सौ आठ। चलिए इसको काट लेते हैं। तो काटने के पश्चात दोस्तों कितने दिन में ये कटेगा उसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पास क्या हो जाएगा, चलिए देख लेते हैं। अब ये क्या हो जाएगा, अठारह जो है आप हम लोग एक सौ आठ को काट देते हैं तो क्या हो जाएगा, नौ दो से काट देते हैं, दो नियम अठारह हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, दो पंचे दस और दो चौके आठ, चौवन हो गया। फिर ये दोस्तों चौवन जो है कितने से जा रहा है, तीन से काट रहा है तो क्या हो जाएगा, तीन तिया नौ हो जाएगा। उसी तरीके से ये क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन एक कम तीन बचा कितना दो, तीन चौक बारह, तीन पच्चे पंद्रह, अट्ठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे चौबीस, तो मतलब क्या हो जाएगा तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है। तो उसी तरीके से दोस्तों कि ये क्या हो गया, अब नब्बे बट्टे अठारह और साथ ही साथ क्या है ये गुणा तीन है, तो ये क्या हो जाएगा अठारह एकम अठारह, अठारह पंचे नब्बे हो जाएगा, ठीक है। और ये साथ ही साथ दोस्तों ये तीन बचा हुआ है और ये पाँच बचा हुआ है, तो पाँच तिया हो जाएगा दोस्तों पंद्रह। तो इस तरीके से हम लोग पूरे को सॉल्व किए कटा पिटा के, तो कितना आया हमारे पास पंद्रह आया। और यही पंद्रह दिन में क्या होगा, वो काम को समाप्त करेंगे जब दोनों मिलकर के काम करेंगे तो। तो पंद्रह आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है दोस्तों, तो ये दिखाई दे रहा होगा आपको पंद्रह ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा तो आप आसानी से इसको जरूर सॉल्व कर लोगे। तो दोस्तों इसको समझना सिर्फ ये है कि एक बटे तीन भाग को कितने दिन में कर रहा है, छः दिन में कर रहा है, दो बटे पाँच भाग को कितने दिन में, सोलह का दिन, छत्तीस दिन में कर रहा है। तो संपूर्ण भाग को कार्य को करने में कितना समय लगेगा उसको पहले निकाल लेंगे, उसके बाद दोनों का मान निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसके लिए फार्मूला जो होता है दोस्तों एक्स इंटू वाई अपॉन क्या होता है, एक्स प्लस वाई होता है। तो आप इसको याद रखना है और इसी के अकॉर्डिंग हमको क्या करना है, सॉल्व कर लेना है। तो दोस्तों क्वेश्चन कैसे लगा, अब मेरे बताने से पहले अगर आप बना ली हो तो वेरी गुड, और नहीं बना दोस्तों तो अभी मैंने बताया है उस मेथड से आप जरूर सीख लिए होगे, और इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा तो आप आसानी से जरूर सॉल्व कर लोगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आयु से संबंधित प्रश्न है, पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की छह गुनी है, चार वर्ष के बाद पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चार गुनी हो जाएगी, ठीक है। पुत्र और पिता की उम्र वर्तमान में क्रमशः है, तो क्रमशः क्या क्या है उसको दिया हुआ है दोस्तों। तो हम लोग को इस तरीके के जब भी आयु संबंधित प्रश्न दिया जाता है दोस्तों, अधिकतर क्वेश्चन जो है हमें गो टू ऑप्शन मेथड से सॉल्व करना है, जिससे हमें हमारा जो है दोस्तों समय भी कम लगता है और सॉल्व करने में भी आसानी होती है। तो चलिए पहला ऑप्शन को देख लेते हैं। इसमें दोस्तों पहला ऑप्शन दिया है कि चार और चौबीस, अर्थात पुत्र की आयु कितना है, चार वर्ष है, और पिता की उम्र कितना है, चौबीस वर्ष है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसमें यह बोला गया है कि पिता की जो उम्र है पुत्र की उम्र की छः गुनी है, तो छः चौक होता है दोस्तों चौबीस, मतलब क्या हो रहा है इसमें दोनों का गुणनफल जो है पहला लाइन तो सेटिस्फाई कर रहा है कि इन दोनों का जो गुणनफल है दोस्तों, जो जो इसका गुना है दोस्तों कितने गुना है, छः गुना है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, छः गुना है। लेकिन क्या देख लेते हैं हम, चार वर्ष के पश्चात जो है पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चार गुनी होनी चाहिए। कितने वर्ष पश्चात बोल रहा है, चार वर्ष के पश्चात, तो चार में फिर चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। उसी तरीके से चौबीस में फिर चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठाईस हो जाएगा। तो ये क्या हमें प्रश्न में बोला गया है कि उसकी उम्र का चार गुना है, तो आठ चौक होता है दोस्तों बत्तीस, कि अगर हम लोग इसका चार गुना करें तो आठ चौक बत्तीस, लेकिन हो कितना रहा है, अट्ठाईस हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन गलत हो जाएगा। चलिए दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं दोस्तों। पाँच जो है पुत्र की उम्र है और तीस जो है पिता की उम्र है, है ना, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं कि पहला लाइन सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है कि जो पुत्र की उम्र से छः गुनी है तो मतलब पाँच छः का तीस, अर्थात क्या है ये पूरी तरीके से छः गुनी है, तो सर पहला लाइन तो सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन चार वर्ष के बाद बोल रहा है, तो चलिए चार वर्ष कर लेते हैं, ये हो जाएगा नौ, और यहाँ पर चार वर्ष बाद क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चौंतीस, ठीक है। तो नौ चौक होता है दोस्तों छत्तीस हो रहा है, ठीक है। तो चार गुनी बोल रहा है, नौ चौक होता है छत्तीस, लेकिन इसमें छत्तीस आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, चौंतीस आ रहा है, तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चलिए तीसरा ऑप्शन देख लेते हैं। तीसरा ऑप्शन में दिया हुआ है छः और छत्तीस, तो दोस्तों यहाँ पर जो छः गुना बोल रहा है तो छः छः का होता है छत्तीस, तो पहला लाइन तो सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन चार वर्ष के पश्चात बोल रहा है, मतलब चार वर्ष बाद क्या हो जाएगा, छः चार हो जाएगा दोस्तों दस। उसी तरीके से छत्तीस में हम लोग चार जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं उसके वर्ष का चार गुना है, अर्थात पुत्र की आयु का चार गुना है पिता की उम्र, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, दस चौके चालीस, तो यहाँ पास चार गुना है ना, तो ये क्या हो रहा है, सही लाइन सेटिस्फाई हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है दोस्तों, जहाँ पास पिता पुत्र की उम्र छः वर्ष और पिता की उम्र छत्तीस वर्ष सही होगा। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा दोस्तों आप go to math option method का जरूर सॉल्व कीजिएगा, जिससे आपका जो है क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ही आसानी होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से कठिन होगा दोस्तों, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, आपको जल्दी ही समझ आ जाएगा। टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है कि देखने से कठिन लग रहा है तो सॉल्व करने में प्रॉब्लम होगी, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन को आप मैं समझा रहा हूँ, आप समझोगे, आप इंटेलिजेंट हो। चलिए देख लेते हैं। प्रश्न है, एक वाक्य व्यापार में ए तथा बी द्वारा लगाई गई पूंजियों का जो अनुपात है नौ अनुपात आठ में है। घबराइए मत दोस्तों, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही आसान तरीके से आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। ए और बी के द्वारा लगाया गया जो पूंजी है वो कितना है, नौ अनुपात आठ के अनुपात में लगाया जा रहा है, लेकिन जब व्यापार होने के पश्चात जो है दोस्तों उसको जो लाभ हुआ है तीन अनुपात चार के अनुपात में क्या हुआ है, लाभ हुआ है। यदि ए जो है अपना जो धन है वो आठ माह के लिए व्यापार में लगा रहा है तो बी धन जो है का धन कितने समय के लिए व्यापार में लगा हुआ है, ठीक है। अर्थात जो है व्यापार में पूंजी कितना लगाया है दोस्तों, ए और बी ने लगाया है, एक ने लगाया है नौ अनुपात आठ के अनुपात में ए और बी ने लगाया है, लेकिन पूरे व्यापार के दौरान उसको लाभ हुआ है कितना, तीन अनुपात चार के अनुपात में लाभ हुआ है। और जो दोस्तों पैसा जो लगाया गया है वो उनका समय दिया हुआ है, ए जो है कितने महीने के लिए लगाया है, आठ महीने के लिए लगाया हुआ है, और बी कितने महीने के लिए लगाया गया है उसको हमको निकालना है, ठीक है। तो इसके लिए सिंपल सा फार्मूला जो है हम लोग को लिखना है, जो हमको फार्मूला भी नहीं है, अब मैं बताऊंगा तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है दोस्तों अनुपात ए जो है कितने महीने के लिए लगाया है, आठ माह के लिए लगाया है, अर्थात नौ गुणा क्या हो जाएगा आठ। उसी तरीके से अनुपात दिया गया है आठ, मतलब जो है दोस्तों बी जो है उसका अनुपात कितना दिया हुआ है, आठ अनुपात, हमको नहीं पता हमको क्या निकालना है, वो कितने दिन कितने माह के लिए लगाया है, तो उसको लिख देंगे एक्स, और इन दोनों के बराबर में हम लोग लिख देंगे दोस्तों तीन बट्टे चार। क्या लिख देंगे, तीन बट्टे चार लिख देंगे। अब हमको क्या करना है, एक्स का मान निकालना है। अब एक्स का मान जो निकालेगा वही क्या है, हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, यहाँ आठ से आठ कट गया, जब ये तीन है दोस्तों नीचे आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, बटे इसके तीन में आ जाएगा, और जो चार है वो क्या हो जाएगा, इसके गुणा में आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग गुणा में लिख देते हैं, और एक्स कहाँ आ जाएगा, इसके इक्वल में आ जाएगा, ठीक है। अब ये हट चुका है पूरी तरीके से, तो यहाँ पर देखो फिर से कट रहा है क्या, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, ठीक है। उसी तरीके से चार तिया क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह, ठीक है। ये क्या हुआ, चार तिया बारह हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों बारह माह के लिए कि कौन लगाया है, बी जो है अपना धन लगाया हुआ है। तो बारह कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जो जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से कम समय में बना सकते हो। तो दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी हार्ड नहीं था, इसको सिर्फ देखने से कठिन लग रहा था कि इसको सॉल्व कैसे करें। सॉल्व सॉल्व करने का भी तरीका मैंने आपको बता दिया, आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। देखिए यहाँ पर देख लेना है, यहाँ पर ए का संबंध किससे किससे है, ए का जो है उसने लगाया है नौ अनुपात लगाया है और उसको लाभ कितना हो रहा है, तीन का लाभ हो रहा है, और कितने महीने के लिए लगाया है, आठ महीने के लिए लगाया है, ठीक है। तो ये क्या होगा दोस्तों, इसके लिए जो इक्वेशन बनेगा वो क्या बनेगा, नौ गुणा ये आठ महीने के लिए लगाया है, ठीक है, नौ अनुपात है उसको कितना हो रहा है, उसको ये हो रहा है तीन के अनुपात में जो है उसको लाभ हो रहा है। और बी जो है दोस्तों कितना अनुपात लगाया है, वो लगाया है आठ के अनुपात में लगाया है, और कितने जो दोस्तों कितने महीने के लिए लगाया है उसको निकालना है तो उसको लिख, की लिख देते हैं एक्स, और दोस्तों उसको लाभ कितना हो रहा है, चार हो रहा है, तो बटे क्या लिख देंगे, चार हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से एक्स का मान आप निकाल लीजिए आसानी से, तो क्वेश्चन जो है आसानी से आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्वेश्चन घुमाने घूमने के लिए ही दोस्तों प्रश्न को घुमा के पूछा जाता है ताकि आप घूम जाओ, ठीक है, लेकिन आपको घूमना नहीं है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पहला चलिए इसका क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन अगर आपसे बनता है तो ज़रूर अपने से खुद से सॉल्व कीजिए, अगर नहीं बनता है दोस्तों तो मैं आगे बता रहा हूँ, वीडियो पर कंटिन्यू बने रहिए, देखते रहिए। प्रश्न है दोस्तों, ए और बी की जो आय है वो कितना है, तीन अनुपात दो के अनुपात में है, और उसका जो खर्च है पाँच अनुपात तीन के अनुपात में है। खर्च कितना हो रहा है, पाँच अनुपात तीन के अनुपात में हो रहा है, और प्रत्येक जो है एक हज़ार रुपये बचाता है, तो ए की आय कितनी होगी। तो दोनों खर्च की भी कर रहे हैं दोस्तों, जो दोनों जो बचा भी रहे हैं, कितना बचा रहे हैं, दोनों एक हज़ार रुपये बचा रहे हैं, ठीक है। तो देखो पहले तो इन दोनों का जो आय कितना है, कितना अनुपात है दोस्तों, तीन अनुपात दो के अनुपात में आय है, लेकिन उनका जो खर्च है देखो पाँच अनुपात तीन के अनुपात में खर्च कर रहा है। तो ये आप सोचेंगे कि ये कैसे हो सकता है भाई कि इन लोग का जो आय का अनुपात है वो तो कम है, लेकिन खर्च इनका ज़्यादा है, लेकिन ये लोग बचा भी रहे हैं एक हज़ार रुपये, ऐसा कैसे हो सकता है। ऐसा हो सकता है दोस्तों जब क्या हो सब अनुपात जो है कटता है तब, ठीक है। तो इसको सरल अनुपात में लिखा गया है, तो हम लोग क्या करेंगे, तो इनका जो खर्च है दोस्तों इसको क्या कर देंगे, दो से गुणा कर देंगे अनुपात को, ठीक है। तो हम लोग दो से दो से अनुपात को अगर गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन दूनी हो जाएगा छः और चार दूनी हो जाएगा आठ। तो हमारे पास ये नया अनुपात मिला है छः अनुपात आठ के अनुपात में। जब हम लोग इसको दो से फिर से काटेंगे दोस्तों तो हमें क्या मिलेगा, यही अनुपात मिलेगा, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों इनका जो खर्च का अनुपात है वो कितना अनुपात है, पाँच अनुपात तीन के अनुपात में क्या कर रहे हैं लोग, खर्च कर रहे हैं।
तो और उसके पश्चात भी उन लोग क्या कर रहे हैं, एक हज़ार बचा रहे हैं। तो अनुपात को पहले देख लेते हैं दोस्तों। उन लोग का आय कितना है, छः के अनुपात में था, और उन लोग का जो खर्च का अनुपात कितना है, पाँच है। मतलब क्या हुआ दोस्तों, उसके पास कि, कितना बचा, एक अनुपात बचा। उसी तरीके से दोस्तों एक क्या हो जाएगा, सॉरी यहाँ पास आठ नहीं होगा, यहाँ पास क्या होगा, चार हो जाएगा, ठीक है, दो दूनी चार हो जाएगा, ठीक है। तो ये मिस्टेक हो गया मेरे से लिखने में। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, ये चार हुआ, तो चार के पश्चात दोस्तों जो चार है उसका इनकम है और तीन क्या है उसका व्यय हो जाएगा। तो इनमें से उसका बचत कितना हो रहा है दोस्तों, एक का बचत हो रहा है, अर्थात अनुपात कितने में बच रहा है, एक अनुपात एक में, और यही एक अनुपात कितने के बराबर है दोस्तों, एक हज़ार रुपये के बराबर है। तो क्वेश्चन में हमको क्या बताना है, एक ही आय बताना है, और एक ही आय का अनुपात कितना है दोस्तों, छः के अनुपात के बराबर है। जब एक अनुपात जो है कितने के बराबर आ रहा है, एक हज़ार के बराबर आ रहा है, तो हमारे लिए छः अनुपात कितने के बराबर होगा दोस्तों, एक हज़ार गुणा छः कर देंगे तो हमारे पास कितना आएगा, छः हज़ार आएगा, और यही छः हज़ार क्या होगा, हमारा आंसर होगा। और छः हज़ार हमें कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों जब भी इस तरीके का प्रश्न पूछा जाएगा तो इसी तरीके का आपको सॉल्व करना है जिस तरीके से मैंने बताया है। जब भी अनुपात एक दूसरे से क्या हो, बड़ा छोटा इस तरीके से हो, तो आप में अनुपात में डबल गुणा कर दीजिए, ताकि आपको जो है क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कोई भी तकलीफ या कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। आप दो की जगह तीन का भी गुणा कर सकते हो दोनों में, ठीक है, लेकिन जो भी गुणा करोगे आपको दोनों में करना होगा, ताकि आपको जो है उसमें हेर फदल जो है हेर फेर आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। जो भी करोगे तो दोनों में एक साथ करना है, अगर एक में अलग कर दिए एक में अलग कर दिए तो, तो आंसर बिल्कुल भी गलत आएगा, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। अगर इसका पहला वाला पार्ट अगर आपने नहीं देखा है, पार्ट नंबर एट, जिसमें मैंने इस तरीके का क्वेश्चन सॉल्व करके बताया है, तो उसके लिए मैंने प्लेलिस्ट पर भी आप उसको चेकआउट कर सकते हो। ज़रूर आपको उस वीडियो देख करके आपको दोस्तों अच्छा मोटिवेशन मिलेगा और आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व करना भी सीख जाओगे। तो रेगुलर आप प्रैक्टिस करते रहिए दोस्तों, क्योंकि जल्द ही आप एग्जाम का नया डेट आने वाला है, ताकि जो है आपका compitition exam में आप फिर से आप उसमें रुचि दिखाइए। और दोस्तों इस छुट्टियाँ का भी आप जो है ज़रूर फ़ायदा उठाइए। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में। उससे पहले मैं बता दूँ कि maths के ट्रिक के लिए आपके लिए कौन सा बुक बेस्ट रहेगा, उसके लिए मैंने लिस्ट नीचे दे रखा है, वहाँ से आप उसको ज़रूर परचेस कीजिए दोस्तों, ताकि आपका जो है वन डे compitition exam जो है आपका ज़रूर जो है क्रैक हो जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में इसी टाइम पर नए वीडियो के साथ नए ट्रिक के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, जय हिंद, ऑल द बेस्ट।